हेलो दोस्तों, इस वीडियो में हम कक्षा 8 गणित के पांचवें चैप्टर वर्ग और वर्गमूल इसकी प्रश्नावली 5.2 करेंगे। इस प्रश्नावली में केवल दो प्रश्न हैं और अच्छे तरह से मैं इन दोनों प्रश्नों को आपको समझाऊंगा। इस चैप्टर के बाकी videos के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्लेलिस्ट चेक करें। चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ इन videos को शेयर करें। तो शुरू करते हैं और ये है क्वेश्चन नंबर वन, निम्न संख्याओं का वर्ग ज्ञात कीजिए। ओके, तो जो इसका पहला पार्ट है ये है बत्तीस, बत्तीस का वर्ग। तो देखो वर्ग का मतलब क्या है, किसी भी संख्या को खुद से गुणा करना होता है, उसका वर्ग करना। यानी बत्तीस को जब हम बत्तीस से गुणा करेंगे तो ये हम ये कहेंगे कि हमने बत्तीस का वर्ग किया है और ये एक हज़ार चौबीस आएगा। लेकिन ध्यान रखना, मतलब एक हज़ार चौबीस प्रॉपर गुणा करके आएगा, ठीक है, कि दो से गुणा किया चौंसठ आया और फिर ये छियानवे आया और ये इस तरह से ये एक हज़ार चौबीस। लेकिन आपको ये तरीका नहीं अपनाना है, यहाँ पे इस बात का ध्यान रखना कि आपको ऐसे नहीं करना है। कैसे करना है देखो, तो बत्तीस का वर्ग बत्तीस होता है, तो इसको दो ऐसे संख्याओं में तोड़ो जो, जो इसके पास में जिसमें ज़ीरो हो, जैसे तीस प्लस दो, समझ गए आप। तो इसको हमें ऐसे लिखना है। इसको आप कहीं इकतीस प्लस एक या उनतीस प्लस तीन मत कर देना, ओके। इसको तीस प्लस दो करेंगे क्योंकि तीस में तीस का वर्ग करना आसान होता है। तीस का वर्ग करेंगे तो उसमें सीधा तीन का वर्ग करो, तीन तिया नौ और एक जीरो की जगह पे दो जीरो आ जाएगा। इस, इसको ऐसा मत कर देना कि इकतीस प्लस एक या कुछ और, ओके। ऐसी संख्या में आप हमें बदलना है जिसमें लास्ट में जिसमें ज़ीरो हो, जिसका वर्ग करना आसान हो। अच्छा, अब ये हो गया। अब इसके बाद जो अगला स्टेप है, वैसे तो उसमें हमें क्या, जो आपकी बुक में भी है उसमें क्या होता है कि तीस लिखो, फिर ये दोनों लिखो, फिर ये दो लिखो और फिर ये दोनों लिखो, इस तरह से। इसके बाद अगला स्टेप ये है। लेकिन आप कंफ्यूज ना हो, इसके लिए एक स्टेप मैं यहाँ पे एक्स्ट्रा लिख रहा हूँ। इतना तो आप समझ गए ना यहाँ पे कि बत्तीस को हमें तीस प्लस दो, तीस और दो बत्तीस होता है, तो इस रूप में हमें लिखना है। अब इसके बाद हम इसको क्या करेंगे, दो बार लिखेंगे, क्योंकि वर्ग का मतलब भी ये होता है कि दो बार हमें इसको आपस में गुणा करना है, है ना, इस तरह से। अब पहले तीस का गुणा इन दोनों से होगा, तो ये हो जाएगा तीस और ये आ जाएगा तीस प्लस दो।
और फिर दो का गुणा इन दोनों से होगा, दो तीस प्लस दो। ये समझ आ गया आपको? तो अगर आप ये स्टेप नहीं लिखना चाहते हो और आपको इसके बाद सीधा ये लिखना है, आपको समझ आ रहा है, तो फिर तो आप सीधा लिख सकते हो। लेकिन अगर आपको इसमें कंफ्यूजन हो रही है कि यार कहीं इसमें हम गड़बड़ी ना कर दें, गलती ना कर दें, तो बेस्ट है कि आप ये पहले लिख दो। ये जो वर्ग है इसे दो बार लिख दो, क्योंकि वर्ग का मतलब होता है क्या, खुद से गुणा करना, दो बार हमने लिख दिया इसे। अब इसके बाद ये लिखो और ये पूरा, क्योंकि इसका इस दोनों से गुणा होता है, I am sure आपको ये पता होगा। और उसके बाद फिर दो लिखेंगे और ये पूरा। तो ये आप देख सकते हैं यहाँ पे हमने तीस लिखा और फिर ये पूरा लिखा, यानी तीस का दोनों से गुणा हो रहा है, फिर दो लिखा और फिर ये पूरा लिखा। इतना समझ आ गया ना? अब देखो तीस का तीस से गुणा करेंगे तो तीस का वर्ग होता है, फिर है ये तीस गुणा दो, फिर दो का इसमें गुणा करेंगे तो ये दो गुणा तीस, और दो का दो से गुणा करने पे दो का वर्ग होता है। तीस का वर्ग क्या होता है? तीस का वर्ग करने का तरीका समझो आप। तीन का वर्ग करो तो तीन का वर्ग होता है तीन तिया नौ, और एक ज़ीरो है तो एक ज़ीरो के दो ज़ीरो हो जाएंगे, यानी ज़ीरो एकदम डबल हो जाते हैं, दुगने हो जाते हैं। एक ज़ीरो है तो दो ज़ीरो आ जाएंगे, दो ज़ीरो है तो चार ज़ीरो आ जाएंगे, ऐसे। तो तीस का वर्ग सीधा हम ये लिख सकते हैं। तो यहाँ पे ये आ गया नौ सौ, तीस दूने साठ, तीस दूने साठ, और दो का वर्ग चार होता है, और हम इन चारों को प्लस करेंगे तो एक हज़ार चौबीस आएगा। और ये आंसर आ चुका है, जो कि हमारा ऐसे में भी आंसर आया था, बट जैसे मैंने आपको कहा कि इस तरह से नहीं करना था, ये तरीका है करने का। तो ये देख लो, ऐसे हमें सारे क्वेश्चंस करने हैं इसी तरह से, ठीक। अब सेकंड पार्ट है, ये पहला हो चुका है। सेकंड पार्ट पैंतीस का वर्ग करना है, तो पैंतीस के लिए हम क्या करेंगे, तीस प्लस पाँच इसका वर्ग। यहाँ पे पहले ये तीस लिखते हैं और ये दोनों है ना, ये ये है अगर हमें डायरेक्ट करना है। लेकिन अगर नहीं समझ आ रहा तो जैसे मैंने कहा कि इसको दो बार लिखोगे ना तो आपको बहुत ही ज़्यादा आसान ये लगेगा अगर आप ऐसे इसको दो बार लिख दें। अब तीस लिखना है और इन दोनों को लिखना है, यानी ये समझो कि तीस का गुणा इनसे हो, होगा पहले, और फिर प्लस पाँच लिखना है और फिर इनको लिखना है, तीस प्लस पाँच, समझ गया ना। इस तरह से तीस लिखना है, फिर ये दोनों लिखने हैं, फिर प्लस पाँच और ये दोनों लिखने हैं, इस तरह से ये।
ये हुआ तीस का वर्ग, यानी तीस का अब इसमें गुणा होगा तो ये हुआ तीस का वर्ग, फिर तीस का पाँच में गुणा होगा तो तीस गुणा पाँच, ठीक है, फिर पाँच का इसमें गुणा करेंगे तो पाँच गुणा तीस, और पाँच का फिर इसमें गुणा करेंगे तो पाँच का वर्ग। समझ गए? तीस का वर्ग हो गया नौ सौ, तीस गुणा पाँच हो गया डेढ़ सौ, पाँच गुणा तीस ये भी डेढ़ सौ, और पाँच का वर्ग पच्चीस। समझ गए आप? और फिर इनको प्लस करेंगे तो तीन सौ, ये हुआ बारह सौ, बारह सौ पच्चीस, ये आंसर आ गया हमारा। ठीक है, तीसरा पार्ट है छियासी, इसका वर्ग निकालते हैं तो क्या प्रक्रिया है, छियासी को अस्सी प्लस छः करके लिख देते हैं, इसको फिर दो बार लिख देते हैं, अस्सी प्लस छः गुणा अस्सी प्लस छः, गुणा का चिन्ह लगाने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि ब्रैकेट लगे हैं। अब फिर अस्सी का इन दोनों से गुणा करेंगे तो यानी अस्सी अस्सी प्लस छः, इस तरह से। फिर ये छः लिखेंगे और ये पूरा लिख देंगे, है ना। तो ये प्रक्रिया आपको समझ आ गई होगी। अब अस्सी का पहले इससे गुणा करेंगे तो अस्सी का वर्ग हो गया, और फिर अस्सी का इससे गुणा करेंगे तो अस्सी गुणा छः, यहाँ पे छः का इससे गुणा करेंगे तो छः गुणा अस्सी लिख देते हैं, और छः का छः से गुणा करेंगे तो छः का वर्ग हो गया है। ये हुआ चौंसठ सौ, आठ छः के अड़तालीस, ये भी छः अठे अड़तालीस, और ये छत्तीस। अच्छा, अब इनको प्लस करना है, ठीक है ना। तो ये ज़ीरो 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 छः छः ज़ीरो आठ आठ दूनी सोलह, सोलह आठ तीन उन्नीस का नौ हासिल एक, आ, फिर है चार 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 आठ, चार तीन बारह और एक तेरह, और छः और एक सात, ये आ गया है आंसर। तो इस तरह से, ठीक है, समझ आ गया। अब फोर्थ पार्ट हमारे पास है, तिरानबे का वर्ग हमें करना है। क्या प्रक्रिया है, तिरानबे को हम नब्बे प्लस तीन लिख देंगे, ठीक है ना। ऐसी संख्या लिखेंगे जिसके लास्ट में ज़ीरो है, क्योंकि इसका वर्ग करना आसान होता है। तो नब्बे प्लस तीन, ध्यान रखना इसको ऐसे इक्यानवे प्लस दो मत कर देना, ओके। हाँ, नब्बे प्लस तीन इसका वर्ग। अब यहाँ पे इसे हम दो बार लिखेंगे, एक ये और ये। अच्छा, अब 90 लिखा हमने, उसके बाद ये लिखो पूरा, यानी ये समझो कि पहले 90 का गुणा इन दोनों से होगा और उसके बाद ये तीन का गुणा दोनों से होगा, तो तीन लिखेंगे और नब्बे प्लस तीन।
ठीक है, अब नब्बे का गुणा नब्बे से करेंगे तो नब्बे का स्क्वायर होगा, नब्बे का गुणा तीन से करेंगे तो नब्बे गुणा तीन, फिलहाल ऐसे लिख देते हैं। तीन का गुणा नब्बे से करेंगे तीन गुणा नब्बे, और तीन का गुणा तीन से करेंगे तीन का वर्ग। नाइन्टी का स्क्वायर होता है। अब देखो नब्बे का वर्ग कैसे करेंगे, तो पहले इसका वर्ग करो, नौ नौ में हुआ इक्यासी, और एक ज़ीरो की जगह पे अब दो ज़ीरो लिख दो। ये तरीका होता है करने का वर्ग। नौ तिया सत्ताईस, तीन नौ में सत्ताईस, है ना, और तीन तिया नौ। अब इनको प्लस करना है तो क्या करेंगे हम, तो सिंपल ही प्लस जैसे करते हैं। ये नौ आया, सात सात दूने चौदह का चार, हासिल एक, एक और एक दो, दो चार दो छः, और ये आठ आ गया है। इस तरह से हम प्लस करते हैं। आप इस तरह से भी कर सकते हो, रफ में ऐसा लिख के टू सेवेंटी, टू सेवेंटी और नाइन, और इनको प्लस कर दो तो भी ये आंसर आ जाएगा इस तरह से। फिफ्थ पार्ट अब हमारे पास है, इकहत्तर का वर्ग हमें करना है, और आप समझ गए ना कैसे करना है। इकहत्तर है सत्तर प्लस वन, तो इसको लिखते हैं दो बार, एक सेवेंटी प्लस वन ये, सेवेंटी प्लस वन ये। अब ये है सेवेंटी और ये लिखो दोनों, ठीक है। फिर ये है वन और ये लिखा हमने पूरा, समझ गया ना ये, ओके। अब इसका गुणा इससे करो पहले, तो ये हुआ सत्तर का वर्ग, सत्तर गुणा एक प्लस एक गुणा सत्तर, है ना। अब एक का गुणा इससे होगा और एक का, और एक का एक से गुणा करेंगे तो एक का वर्ग। सेवेंटी का स्क्वायर क्या होता है, ये हो जाएगा सात सत्ते उनपचास होता है, और एक ज़ीरो की जगह पे दो ज़ीरो आ जाएंगे। सत्तर एकम सत्तर, ये भी सत्तर, एक, और इनको प्लस करेंगे तो ये हो जाएगा आ, ये वन आया, सात दूनी चौदह का चार, हासिल एक, नौ और एक दस, ज़ीरो, पाँच हज़ार इकतालीस, ये आ गया है, ठीक है। अब हमारे पास फाइनल एंड सिक्स पार्ट है। ये कैसे होगा, फोर्टी प्लस सिक्स इसे करेंगे, ये हमारी जो सामान्य प्रक्रिया है। इसके बाद इनको लिख दो दो बार, तो ये हमने लिखा, और इसके बाद फोर्टी लिखो, यानी ये लिखा और ये पूरा लिखेंगे, यानी ये समझो कि चालीस का गुणा इस पूरे से हो रहा है, और फिर ये सिक्स लिखेंगे और यहाँ पे ये ये वाला पूरा लिखेंगे।
ओके, अब चालीस, अब चालीस का गुणा इससे करेंगे तो ये हुआ चालीस का वर्ग। चालीस का गुणा छः से करेंगे तो चालीस गुणा छः, छः का गुणा चालीस छः करेंगे तो छः गुणा चालीस, और छः का गुणा छः से करेंगे तो छः छः के छत्तीस, मतलब छः का वर्ग फिलहाल ऐसे लिख देते हैं, समझ गए ना। चालीस का पहले इससे फिर इससे, छः का पहले इससे फिर इससे। अच्छा, ये हुआ चालीस का वर्ग। देखो चार चको सोलह होता है, चार का वर्ग सोलह, और एक ज़ीरो की जगह पे अब दो ज़ीरो आ जाएंगे वर्ग करने के बाद। छः चको चौबीस, चार का इससे गुणा किया, ये मतलब चौबीस आ गया और एक ज़ीरो यहाँ पर ये आ गया। ऐसे ही छः चको चौबीस, एक ज़ीरो ये और छः छः के छत्तीस। अब ये प्लस करेंगे हम तो ये आएगा, तो यहाँ पर छः ये आया, चार चार आठ तीन ग्यारह का एक हासिल एक, छः दो आठ दो दस और एक ग्यारह जो हासिल थी, और एक और एक दो, तो ये आ गया है वर्क करके। देखो अगर आपको ये क्रॉस चेक करना है, आपको ये देखना है कि यार मैंने गलत तो नहीं किया, तो आप इसको ऐसे कर लो, छियालीस गुणा छियालीस करके, रफ में ध्यान रखना, रफ में, ओके। तो ये हुआ छः जगह छत्तीस का छः, तीन, छः छः चौबीस और तीन सत्ताईस, फिर चार छः के चौबीस का चार, हासिल दो, चार चौको सोलह और दो अट्ठारह, फिर ये छः लिखा, सात चार ग्यारह का एक, आठ दो दस और एक ग्यारह का एक, एक और एक दो, तो ये आ गया ना ये सेम, यानी हमने ये सही किया है। तो इस तरह से आप क्रॉस चेक कर सकते हो ये देखने के लिए कि आपका सही है या नहीं है आंसर, लेकिन ध्यान रखना ये काम रफ में होना चाहिए, ठीक है। इसको मैं हटा देता हूँ। क्वेश्चन नंबर टू, पाइथागोरस त्रिक लिखिए जिसका एक सदस्य ये है। तो ये चार पार्ट इसके हैं। अच्छा, इससे पहले कि हम इस क्वेश्चन में आगे बढ़ें, मैं आपको समझाता हूं कि पाइथागोरस त्रिक का मतलब क्या होता है। देखो my dear, जब हमारे पास एक समकोण त्रिभुज होता है, यानी एक ऐसा त्रिभुज जिसका एक कोण नब्बे अंश का होता है, तो यहाँ पर हम पाइथागोरस प्रमेय लगा सकते हैं। पाइथागोरस प्रमेय ये कहती है कि इस भुजा का यानी कर्ण का वर्ग, जो कि नब्बे अंश के सामने वाली भुजा है, इसको कर्ण कहते हैं। कर्ण का वर्ग होता है इन दोनों भुजाओं के वर्गों के योग के बराबर। यानी अगर मैं इसको ए लिख देता हूँ, इसे बी लिख देता हूँ, इसे सी लिख देता हूँ, तो यहाँ पर ए स्क्वायर बी स्क्वायर को प्लस करके आता है सी स्क्वायर। ये होती है पाइथागोरस प्रमेय। और यहाँ पर ये जो ए बी सी है, जो कि इसकी भुजाएं हैं, इनको हम कहते हैं, इनको हम इसीलिए इन्हें हम कहते हैं पाइथागोरस त्रिक।
तो एक समकोण त्रिभुज जो है इस प्रकार से भी होता है। जैसे देखो, जैसे यहाँ पर ये भुजा सिक्स है, ये भुजा एट है और ये भुजा होती है दस। यानी किसी समकोण त्रिभुज में अगर ये छः और ये आठ है तो पक्की बात है कि ये जो कर्ण होगा वो दस होगा। यहाँ पर आप अगर नोटिस करें तो छः का वर्ग और आठ का वर्ग अगर हम प्लस करें तो वो दस का वर्ग हमें मिलेगा। कैसे देखो, छः छः छत्तीस, आठ अठे चौंसठ और दस का वर्ग होता है सौ। और आप देखेंगे ये भी सौ आ रहा है और यहाँ तो सौ है ही। तो ये सत्य हो रहा है ना, ये बात सत्यापित हो रही है। तो क्योंकि ये पाइथागोरस प्रमेय की तरह से ये हो रहा है तो यहाँ पर जो इसकी भुजाएं हैं यानी सिक्स, एट और टेन, इसे हम क्या कहेंगे? इसे हम पाइथागोरस त्रिक कहेंगे। ये पाइथागोरस त्रिक होगा। तो जैसे यहाँ पर प्रश्न ये पूछा गया है कि पाइथागोरस त्रिक लिखे जिसका एक सदस्य छः है, तो यहाँ पर एक सदस्य तो ये है, लेकिन हमें बाकी दो सदस्य ज्ञात करने हैं। तो बाकी दो सदस्य जब हमें मिल जाएंगे कि एक आठ और एक दस जब हमें मिल जाएगा तो हम लिख देंगे कि ये सिक्स एट टेन पाइथागोरस त्रिक है। बात समझ गए आप? तो यहाँ पर जो त्रिक है, त्रिक यानी ट्रिपलेट, ट्रायो, यानी तीन का ग्रुप को त्रिक कहते हैं। तो ये जो तीन है इसमें से एक तो यहाँ पर दिया है, बाकी दो हमें ज्ञात करने हैं। अब वो कैसे ज्ञात करने हैं, अब आप आगे देखिए। फर्स्ट पार्ट करते हैं। देखो, पाइथागोरस त्रिक का एक साधारण रूप ये होता है, यानी इस तरह से हम एक पाइथागोरस त्रिक लिख सकते हैं, two m, m square minus one, m square plus one. ये पाइथागोरस त्रिक के सदस्य होते हैं। मतलब अगर हमने इस तरह से लिखा है तो एक पाइथागोरस त्रिक बनेगा। अब हमें क्या करना होता है, ये आप ध्यान रखना, ये सबसे मूल मंत्र यही है, ठीक है। हमारी इस ये जो क्वेश्चन है इसकी गाड़ी इसी फॉर्मूले पर चलेगी। अब यहां पर हमने क्या करना है कि ये जो है, जैसे ये सिक्स है, तो इनमें से किसी भी एक को आपको सिक्स के बराबर रखना है। आप चाहे टू एम को रखो, आप चाहे एम स्क्वायर माइनस वन को रखो, आप चाहे एम स्क्वायर प्लस वन को रखो, लेकिन सबको नहीं रखना है, पर किसी एक को रखना है। अब किसको रखना है, यहां पे हमारी समझ काम आती है। हमें उसके बराबर रखना है छः को, यानी इसके, इसके और इसके किसी भी एक के बराबर में रख सकते हैं, लेकिन जहां m हमें पूरा पूरा नंबर मिले, m हमें दशमलव में ना मिले, पूरा पूरा नंबर मिले, और वो है पहला वाला। यानी जब आप टू एम को सिक्स रखते हैं तो m हमारे पास आता है तीन।
तो अब तो हम ये नहीं रखेंगे क्योंकि ऐसे में रखने में हमें m पूरा पूरा नंबर नहीं मिलेगा। देखो मैं ये क्यों आपको कह रहा हूँ कि कभी कभार हमारे पास प्रश्न इस तरह से आता है कि एक सदस्य हमारे पास टेन है, दस एक सदस्य है, तो दस का खेल तो ये है कि आप इसको टू एम के बराबर भी रख सकते हैं, तो इससे m बराबर पाँच आएगा, और m square plus one के बराबर भी आप ये दस रख सकते हैं। उससे क्या होगा कि m square आ जाएगा नौ और m हमें मिलेगा तीन। तो उस उस परिस्थिति में आप टू एम के बराबर भी दस रख सकते हैं और इसके बराबर भी रख सकते हैं, लेकिन ऑफ कोर्स आपको भी सामने दिख रहा है कि सबसे ज़्यादा आसान यहाँ पर यह है। लेकिन अगर हमारे पास मान लो कि क्वेश्चन में ये होता कि एक सदस्य, इनको वैसे देना चाहिए था, इनकी गलती है कि उन्होंने दिया नहीं है, मान लो कि पांचवा पार्ट है और एक सदस्य उन्होंने दे दिया है सत्रह, फिर क्या करें? तो सत्रह को तो हम टू एम नहीं रख सकते हैं ना, क्योंकि टू एम को अगर हम सत्रह रखेंगे तो एम तो दशमलव में आएगा, आठ दशमलव पाँच ये तो दशमलव में आएगा, तो इसीलिए अब हम टू एम नहीं रखेंगे, तो क्या रखेंगे हम? ये रखेंगे। क्यों? क्योंकि अगर एम स्क्वायर प्लस वन सत्रह है तो वन उधर जाके माइनस हो जाएगा और ये सोलह हो जाएगा, और एम स्क्वायर सोलह है तो एम चार आ जाएगा, और इसके बाद हम आराम से फिर निकाल देंगे। लेकिन पहला काम तो ये कि एम हमें पूरा पूरा मिल गया है। खैर ये तो मैंने आपको पूरा डिटेल में बता दिया है। ये जो प्रश्न है ये बहुत ही आसान प्रश्न इसीलिए है क्योंकि सभी संख्याएं सम संख्याएं हैं। हर एक संख्या के लिए आप टू एम बराबर रख सकते हैं, ये भी टू एम सिक्स रख सकते हैं, ये भी टू एम चौदह रख सकते हैं, ये भी टू एम, ये सभी टू एम रख सकते हैं क्योंकि सभी सम संख्याएं हैं। एम हमको एक पूरा पूरा नंबर मिलेगा। आपको मेरी बातें समझ आ रही है ना? अच्छा, तो अब हम क्या करेंगे कि वापस आते हैं अपने क्वेश्चन के सॉल्यूशन पे, और यहाँ पर ये जो है ये क्या है? ये है पाइथागोरस त्रिक का एक रूप। तो हम यहाँ पर ये लिखेंगे कि two m, m square minus one और m square plus one Pythagoras त्रिक बनाते हैं। तो यहाँ पर अब देखो हम क्या करेंगे, टू एम बराबर सिक्स रखने पर तो इससे एम क्या आ जाएगा, एम दो से भाग देंगे तो एम तीन आ जाएगा, यहाँ तक ठीक है। और अब हम क्या करेंगे कि देखो टू एम तो हमारे पास पहले ही सिक्स है, अब हमें ये और ये दोनों ज्ञात करने हैं। कैसे, यानी एम स्क्वायर माइनस वन को हमें रखना है, देखो एम तीन आ चुका है ना, तो अब बस एम का मान ही तो रखना है हमें, तो यहाँ पे रखने की ज़रूरत नहीं है, कहने का ये मतलब है, क्योंकि ये तो हमने सिक्स रखा ही रखा है सीधे, वापस आप यहाँ पे रखोगे तो दोबारा से ये सिक्स ही आएगा। यहाँ पे रखो तो ये आ जाएगा थ्री स्क्वायर माइनस वन, यानी तीन तीन नौ, नौ में से एक गया और ये आठ है। अच्छा, और फिर ये एम स्क्वायर प्लस वन यानी थ्री स्क्वायर प्लस वन, तो ये हुआ नाइन प्लस वन और ये हुआ टेन। तो देखो क्या थे, ये तो हमने सिक्स रखा ही था, ये हमारे पास आठ आया और ये हमारे पास दस आया, तो इसीलिए अभीष्ट पाइथागोरस त्रिक जो हमारा, या सीधा हम लिखेंगे कि हमारा जो आंसर है इस तरह से हम लिखेंगे, ठीक है। अभीष्ट पाइथागोरस त्रिक, अभीष्ट यानी वांछित, यानी मतलब इसका आंसर ये है, तो ये हमारा आंसर है। I hope आपको ये समझ आया होगा। अब सेकंड पार्ट करते हैं। सेकंड पार्ट हमारे पास है फोर्टीन, तो ये तो हमने हम वैसे ही लिखेंगे, इसीलिए मैंने इसको एज it is लिखा है, ये हर उसमें आपको लिखना है। अब इसके बाद हम क्या करेंगे कि टू एम बराबर चौदह रखने पर इससे हमें एम मिल जाएगा सात, ठीक है। और अब इसको लिखो तो एम स्क्वायर माइनस वन ये होगा सात का वर्ग माइनस वन, सात सते उनपचास माइनस वन यानी अड़तालीस, और एम स्क्वायर प्लस वन यानी ये ये हो जाएगा सात का वर्ग, एम की जगह पे सात हम रख रहे हैं, ये हो जाएगा उनपचास प्लस वन यानी पचास। तो अभीष्ट पाइथागोरस त्रिक होगा क्या है, तो देखो ध्यान रखना सात अड़तालीस ये मत लिखना, ये टू एम हमने क्या रखा था, चौदह रखा था, तो ये आएगा चौदह अड़तालीस पचास, ठीक है। और ये हमारा आंसर है सेकंड पार्ट का। थर्ड पार्ट हमारे पास है सिक्सटीन, तो हम क्या करेंगे कि टू एम को हम लिखेंगे सोलह, क्योंकि हमें पता है कि ऐसा रखने से एम एक हमें सीधा साधा नंबर मिल जाएगा, और एम हमें यहाँ पर मिला है आठ, दो नीचे जाएगा भाग में और एम मिल चुका है। तो अब यानी अब हम एम यहाँ रखेंगे, एम स्क्वायर माइनस वन यानी आठ का वर्ग माइनस वन, आठ अठे चौंसठ, चौंसठ माइनस वन यानी तिरसठ, और दूसरा है एम स्क्वायर प्लस वन यानी आठ का वर्ग प्लस वन, आठ अठे चौंसठ प्लस वन और ये हुआ पैंसठ। तो क्या क्या है संख्याएं, ध्यान रखना आठ नहीं है, क्या है सोलह है, क्योंकि टू एम हमने सोलह रख सोलह रखा था, तो इसीलिए अभीष्ट पाइथागोरस त्रिक।
ये होगा सोलह तिरसठ पैंसठ, ठीक है। और इस ये इसका आंसर हो गया। हमने ये कर दिया है, ये हो गया है, ये हो गया है। अब फोर्थ पार्ट करते हैं। ऑलराइट, हमारे पास फोर्थ पार्ट है और ये तो अगेन क्या करेंगे हम कि टू एम बराबर अट्ठारह रखने पर m आ चुका है नौ, ठीक है। और अब तो टू एम तो हमारे पास पहले से ही है जो कि अट्ठारह जो हमने रखा ही है, और अब इसमें m का मान रखेंगे हम एम स्क्वायर माइनस वन यानी नाइन का स्क्वायर माइनस वन, नौ का वर्ग होता है नौ नौ में इक्यासी, इक्यासी माइनस वन यानी अस्सी, और एम स्क्वायर प्लस वन यानी nine square plus one, eighty one plus one और ये है एटी टू। तो अभीष्ट पाइथागोरस त्रिक क्या होगा, तो अट्ठारह, ध्यान रखना नौ मत लिखना, मैं बार बार ये बोल रहा हूँ, बच्चे कभी कभार गलती कर देते हैं। अट्ठारह लिखना है हमें, टू एम अट्ठारह हमारे पास है, और दूसरा अस्सी और ये बयासी जो हमने ये यहाँ पर ज्ञात किए हैं ये, ठीक है। तो यहाँ पर आप अगर अट्ठारह का वर्ग करें और अस्सी का वर्ग करें, उनको जोड़ोगे तो बयासी का वर्ग हमें मिलेगा, ठीक है, ओके।